हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini क्लासेस में। तो INDIAN NATIONAL MOVEMENT का अगला सीरीज़ मैं लेके आ रही हूँ और अगले सवाल से जो है शुरू करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मेरा पहला क्वेश्चन है, 19वीं सदी के कृषक विद्रोहों को उनसे संबद्ध क्षेत्रों के साथ सुमेलित कीजिए। तो कुकी विद्रोह कहाँ हुआ था? तो कुकी विद्रोह हुआ था त्रिपुरा में। ठीक, यहाँ मैं ए लिख देती हूँ। और कूका विद्रोह कहाँ हुआ था? पंजाब में। पावना कृषक विद्रोह विद्रोह जो है वो कहाँ हुआ था? वो हुआ था बंगाल में। तो यहाँ पे सी। और बिरसा मुंडा विद्रोह जो है वो बिहार में हुआ था। तो क्या हो गया? कुकी विद्रोह त्रिपुरा, कूका पंजाब, पावना बंगाल और बिरसा मुंडा बिहार। सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन कि भारत छोड़ो आंदोलन? तो इसका सही ऑप्शन होगा भारत छोड़ो आंदोलन। तो देखिए, अरुणा आसफ अली हो गई, उषा मेहता हो गई, जयप्रकाश नारायण हो गए, ये सारे नेता जो है, ये सभी बड़े नेता गिरफ्तारी के बाद जो है भूमिगत रहकर, मतलब कि भूमिगत रहकर 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे। अगला क्वेश्चन ये है कि कौन सा जो है वो सुमेलित नहीं है? लॉर्ड कॉर्नवालिस एंड जो है डोमिनिक लापियरे, तो ये क्या है? फ्रीडम एट मिडनाइट, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है Durgadas, India from Curzon to and after, तो क्या होगा ये सही है कि गलत है? तो ये भी सही है। के के अजीज, the man who divided India, तो देखिए ये के के अजीज द्वारा नहीं लिखा गया है, ये बहुत फेमस जो राइटर ने लिखा है रफ़ीक जाकरिया ने, तो ये वाला क्वेश्चन जो है वो गलत है। इसका फोर्थ ऑप्शन भी देख लेते हैं, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, तो इंडिया विंस फ्रीडम, तो ये तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा ही लिखा गया है, India wins freedom. Next question में जो है कथन और कारण दिया गया है, तो देखिए क्या है पहला कथन क्या है इसमें। इसमें कथन ये है कि कांग्रेस ने साइमन आयोग का बहिष्कार किया। कारण इसमें यह दिया गया है कि साइमन आयोग में एक भी सदस्य भारतीय नहीं थे। तो क्या होगा, दोनों सही है और व्याख्या भी कर रहा है। क्या हुआ था कि 1919 के जो है भारत सरकार अधिनियम के जांच के लिए 1927 में 1927 में ब्रिटिश सरकार ने सर जॉन साइमन के नेतृत्व में जो है सात सदस्यीय आयोग का गठन किया था और इस आयोग में एक भी भारतीय नहीं था। इसी कारण कांग्रेस ने जो है इस आयोग का बहिष्कार किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन होम रूल आंदोलन से नहीं जुड़ा है? C R Das, Annie Besant, Subramaniam Iyer की बीजी तिलक। तो देखिए ये दोनों नाम तो बिल्कुल कंफर्म है कि ये दोनों जुड़े ही जुड़े थे, है ना। अब बात करते हैं कौन नहीं जुड़े थे, तो ये जो है ये सी आर दास नहीं जुड़े थे। देखिए क्या हुआ था कि बाल गंगाधर और एनी बेसेंट ने अप्रैल 1916 बाल गंगाधर तिलक और सितंबर में एनी बेसेंट ने होम रूल लीगों की स्थापना की और सी आर दास जो है वो स्वराज दल से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को पढ़ें और नीचे दिए गए कोट के घटनाओं का सही कालक्रमानुसार पता करें। तो देखिए क्रिप्स मिशन, तो क्रिप्स मिशन कब भारत आया था? 1942। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ? भारत छोड़ो आंदोलन भी 1942 में हुआ। देखिए ये जो क्रिप्स मिशन जो है वो मार्च में आया था और भारत छोड़ो आंदोलन जो है अगस्त 1942 में हुआ, ठीक है, 1942। कैबिनेट मिशन प्लान कब आया? तो ये जो है 1946। और बेवेल योजना, बेवेल ऑफर, ये आया 1945। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? एक, तीन, चार, दो। तो ऑप्शन ए जो है वो सही होगा। अगला क्वेश्चन ये है कि भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था। ऑप्शन है R C Majumdar, V D Savarkar, Tarachand की एस एन सेन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका ऑप्शन सही होगा एस एन सेन। देखिए क्या हुआ था कि अठारह की क्रांति में जो है सरकारी इतिहासकार सुरेंद्र नाथ सेन थे, इनकी पुस्तक 1857 जो है वो प्रकाशित हुई थी। अगला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन को समर्थन दिया परंतु इसके परिणाम नहीं देख सके? ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय कि चित्तरंजन दास। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन ए जो है वो सही होगा। कैसे कि देखिए असहयोग आंदोलन जब 1920-21 में हो रहा था तो गांधी के नेतृत्व जो है 1920 से 22 तक संचालित हुआ। तो बाल गंगाधर तिलक ने इस आंदोलन का समर्थन किया, लेकिन वो आंदोलन के प्रथम दिन यानी कि 1 अगस्त 1920 को उनकी मृत्यु हो गई, जिसके कारण वे इसके परिणाम जो है वो नहीं देख सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने मित्र मेला संघ को शुरू किया? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने, विना, विनायक दामोदर सावरकर ने, लाला हरदयाल ने कि सोहन सिंह भाकना ने? तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन बी, मित्र मेला जो है वो विनायक दामोदर सावरकर ने इसकी शुरुआत की और बाद में यानी कि 1904 में परिवर्तित होकर इसका नाम अभिनव भारत नामक संस्था बन गई। तो ये एक गुप्त संगठन था जिसका जो है वार्षिक सम्मेलन क्रांतिकारियों द्वारा आयोजित हुआ। तो देखिए यही जो मित्र मेला था वो बाद में परिवर्तित होकर यानी कि 1904 में परिवर्तित होकर अभिनव भारत इसका नाम पड़ गया था।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है वो सुमेलित है? तो पहला है दुर्गादास द लाइफ महात्मा गांधी, तो क्या ये सुमेलित है? नहीं। Louis Fischer India from the Nehru after, गलत। फ्रैंक मॉरिस जवाहरलाल नेहरू बायोग्राफी, तो ये बिल्कुल सही है। जो है जवाहरलाल की बायोग्राफी जो है वो फ्रैंक मॉरिस द्वारा रचित की गई है, ठीक है, तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। तो देखिए यही समाप्त होता है ये वीडियो, और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियोस को अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक करिए।